नमस्कार सभी को। आज मैं आपके अपने channel Ncert eTeaching पर लेकर के आया हूँ दो चित्रकथाओं का रिव्यू। मैं एक एक करके उनके टाइटल दिखा देता हूँ आपको। पहला है AMAR CHITRA KATHA की तरफ से तुलसीदास रामायणा या तुलसीदास रामायण, और दूसरा है AMAR CHITRA KATHA की तरफ से वाल्मीकि रामायण। वाल्मीकि रामायण में 96 यानी कि 96 पेजेस हैं और तुलसीदास रामायण में 160 पेजेस यानी कि 160 पेज है। तुलसीदास रामायण में जो, अ, रामायण में जो, अ, आर्ट वर्क है वो दिलीप कदम जी का है, जो राज comics के लिए भोकाल बनाते हैं। तो अगर आप Raj comics के रीडर हैं तो आपको इनका आर्ट वर्क देखते ही समझ में आ जाएगा, या आपको भोकाल की याद आ जाएगी इसको आर्ट वर्क को देख करके। दूसरी तरफ बात करें वाल्मीकि रामायण की, तो इसमें 96 पेजेस हैं। कवर आर्ट प्रताप मुलिक जी ने बनाया है। प्रताप मुलिक जी बहुत ही जाना पहचाना नाम है Raj comics के रीडर्स के लिए, जो कि काफ़ी सारी comics के कवर आर्ट बनाते थे रा-, प्रताप मुलिक जी, और, अ, नागराज के comics के भी आर्ट वो बनाया करते थे। ये एक पुराना रिप्रिंट है जो वन हंड्रेड रुपीज़ प्राइस पे मेंशनड है। अभी शायद ये टू फिफ्टी या थ्री हंड्रेड का मिलता है, और कंडीशन इसकी काफ़ी अच्छी थी, इसलिए मुझे भी ये कॉस्टली पड़ा है, पर मैंने ले ही आए। मेरे पास इसका एक बहुत ओल्ड इशू भी था, छः सात या आठ रुपये का, वो भी ठीक कंडीशन थी पर काफ़ी पुराना हो गया था, तो तब मुझे इनके एंटिकनेस का थोड़ा इतना नॉलेज नहीं था, तो मैंने ऐसे ही वो दे दी किसी को, और उसी को रिविजिट करने के लिए मैंने फिर से ये सर्च करके मंगवाई है। खैर कवर आर्ट देखते हैं, और अगर आप अंदर की इलस्ट्रेशन देखेंगे और नागराज की शुरुआती comics जो प्रताप मुलिक जी ने जिनका आर्ट वर्क बनाया था, यदि उसके आपको अगर आपने देख रखी है तो बिल्कुल आपको रिमाइंड हो जाएगा। वही चिर परिचित अंदाज में प्रताप मुलिक जी। प्रताप मुलिक जी अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन उनका आर्टवर्क अभी भी ज़िंदा है और, अ, काफ़ी अच्छा लगता है। राज, AMAR CHITRA KATHA में इवन ये जो आर्टिस्ट Raj comics में हमें दिखे थे, अ, थर्टी ईयर से हम देख रहे हैं, थर्टी फाइव ईयर से, वो उससे पहले AMAR CHITRA KATHA में काम कर चुके हैं। तो एक्चुअली ये काफ़ी ओल्ड आर्टवर्क है उनका और काफ़ी अच्छे से उन्होंने इलस्ट्रेट किया है। जब AMAR CHITRA KATHA को मैं सर्च करता हूँ, या मेरे फ्रेंड्स वगैरह सर्च करते हैं ऑनलाइन वेबसाइट से, तो काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है उनके अंदर के आर्टवर्क के लिए, क्योंकि कवर आर्ट से आर्टवर्क का पता नहीं लगता कई बार। पेजेस कितने हैं, क्योंकि एक जनरल जो AMAR CHITRA KATHA आती है थर्टी टू पेजेस की, अभी रिसेंटली उनका प्राइस नाइन्टी रुपीज़ मेंशन होता है, हालांकि डिस्काउंट मिल जाता है कईयों पर। तो उस हिसाब से ये तीन AMAR CHITRA KATHA के बराबर है, नाइन्टी सिक्स पेजेस इसमें है। स्पेशल इशू है, टू फिफ्टी के करीब मिलता है अभी ये। अच्छी कंडीशन में था, मुझे अच्छा लगा तो मैंने ये लिया। तो ये मेरा रिव्यू था इस एक स्पेशल इशू के लिए। नेक्स्ट अब हम देखते हैं तुलसीदास रामायण। तो तुलसीदास रामायण में आर्ट वर्क है दिलीप कदम जी का, जो भोकाल बनाते हैं Raj comics के लिए, और वो भी एक ऐतिहासिक या पुराने कैरेक्टर मान सकते हैं। तो है तो का-, काल्पनिक, लेकिन वो उस तरीके का उसका परिवेश रहता है। तो पांच चित्रकथाएं इसमें हैं, एक सौ साठ पेज हैं, और इसमें फ्रंट कवर आर्ट हमें ऐसा मिलता है, काफ़ी अच्छा आर्ट है ये। तो इसके बाद अगर हम बत्तीस बत्तीस पेज में डिवाइड करें तब जाके एक सौ साठ पेज पूरे होते हैं। और उसके बीच में एक एक कवर भी दिया गया है, देख लेते हैं। बत्तीस पेज पहला जो है वो है childhood of childhood days of Ram, यानी कि राम के बचपन के दिन। फिर बत्तीस या इकतीस पेज के बाद में हमें नया एक कवर आर्ट देखने को मिलता है, राम इन एक्साइल, यानी राम का वनवास। फिर अगर फिर चौंसठ पेज कैलकुलेट कर लें, हालांकि ये कवर अगर अलग से होता तो ये इसके पीछे वाला पेज ब्लैंक होता, फिर इसके अगर कवर इस तरफ होता तो इधर वाला पेज ब्लैंक होता, तो इस तरफ से ये सिक्सटी थ्री यानी कि तिरसठ पेज के बाद हमें नया कवर मिल जाएगा या, या बासठ पेज के बाद मिल जाएगा। देख लेते हैं, इकसठ के बाद मिल रहा है, नहीं तिरसठ के बाद। तीसरा जो पार्ट है वो है एबडक्शन ऑफ सीता, सीता हरण। इसी सीक्वेंस में चलते हुए अगर हम जाएँ तो 96 या बानवे तिरानवे पेज के बाद हमें नया आर्ट में देखने को मिल सकता है। देख लेते हैं, ये देखिए चौरानवे पेज के बाद मिलता है इन सर्च ऑफ सीता, सीता की खोज। आर्ट वर्क इतने ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लग रहे, ऐसा लग रहा है कि ये बस एक चित्र है, उसके ऊपर ऐसा लेबल आगे उसको आर्ट का रूप दे दिया गया है कवर आर्ट का। अदरवाइज़ कवर आर्ट ज़्यादातर कॉमिक बुक में इस तरीके के मिलते हैं, इसमें काफ़ी बहुत ही अच्छे से इसको बनाया गया होता है। खैर ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, आइए इसे देख लेते हैं। तो इसके बाद हम 128 पेजेस की तरफ बढ़ते हैं। 128 यानी कि 120 के आसपास होगा, 25 के आसपास होगा। ये देखिए ये मिल गया है, 128 पे है ये राम द विक्टोरियस। इस तरीके से इसमें पांच कवर आर्ट आपको मिलते हैं, पूरी में दिलीप कदम जी का आर्ट वर्क मिलता है। तो अगर आप प्रताप मुली जी के आर्ट के फ़ैन हैं और आप उसमें राम को देखना चाहते हैं तो आप इस बुक को ट्राई कर सकते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म पे। देख सकते हैं अंदर का आर्ट वर्क काफ़ी अच्छा है, पर ओल्ड डेज़ की याद दिलाएगा क्योंकि काफ़ी पुराना इनका कॉपीराइट अगर इसमें दिया होगा तो। 1967 में इंट्रोड्यूस हुई थी AMAR CHITRA KATHA, और Raj Comics जो हम 1987-85 से पढ़ रहे हैं उससे पहले इनमें आर्ट वर्क बनाया करते थे प्रताप मुलिक जी, अदर जो आर्टिस्ट है, ज़बरदस्त आर्ट वर्क है। और ये दिलीप कदम जी का ये थोड़ी शायद नई सीरीज़ हो सकती है, ये उस समय की नहीं है। मतलब AMAR CHITRA KATHA कॉपीराइट तो सिक्सटी सेवन का ही होगा, लेकिन ये सीरीज़ नहीं है फिर भी। और, और भी एक बहुत बड़ी सी सीरीज़ है जो शायद छः पार्ट है, उसमें छः कांड है और हार्ड बाउंड है, काफ़ी अच्छी है, वो ग्लोसी है और लेटेस्ट उसमें आर्ट वर्क है, लेटेस्ट कलरिंग का स्टाइल है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी सीरीज़ का मैंने इंग्लिश में भी रिव्यू किया है क्योंकि ज़्यादातर इंग्लिश रीडर्स होते हैं AMAR CHITRA KATHA के, हिंदी रीडर्स ज़्यादातर Raj Comics पसंद करते हैं। Raj Comics के भी मैंने काफ़ी रिव्यूज़ वगैरह किए हैं।
तो वो अगर आप देखना चाहें तो उसे चेकआउट कर सकते हैं। और इन दोनों चित्रकथाओं का, यानी कि वाल्मीकि रामायण प्रताप मुलिक जी के आर्टवर्क के साथ में और तुलसीदास रामायण दिलीप कदम जी के आर्टवर्क के साथ में 160 पृष्ठ और इसमें छियानवे पृष्ठ। इनका अगर इंग्लिश में भी रिव्यू आप देखना चाहें तो आप जो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो कर सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। मिलते हैं किसी और चित्रकथा या comics के रिव्यू में। तब तक के लिए धन्यवाद।